आध्यात्मिक सदगुरु वासुदेव ने सोमवार को अयोध्या में रामलला के दर्शन किए। आपको बता दें कि सदगुरु ने राम मंदिर के निर्माण को भारत की सभ्यता का ऐतिहासिक क्षण बताया। कहा कि ये क्षण 500 सालों में संघर्ष के बाद आया है। सदगुरु ने कहा कि राम निश्चित रूप से अतीत से आई प्रेरणा है, लेकिन वो भविष्य के लिए भी बहुत ही प्रासंगिक हैं। अपने व्यक्तिगत पसंद नापसंद, चाहत और प्रेम महत्वपूर्ण है, लेकिन जब विस्तृत कल्याण की बात आती है, जब विस्तृत जनहित की बात आती है, तो आप अपनी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ों को भी एक तरफ रखना सीखते हैं और वही करते हैं जो ज़्यादातर लोगों के लिए सही होता है। राम इसी गुण का एक मूर्त रूप है। सदगुरु ने कहा कि उन पीढ़ियों के प्रति हार्दिक आभार जिन्होंने इसे साकार करने का प्रयास किया। ये पत्थर का मंदिर नहीं बल्कि भक्ति और सचेतन का त्याग मंदिर है। उन्होंने भगवान राम के व्यक्तित्व पर बोलते हुए कहा कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जीवन आपकी ओर कौन सी परिस्थितियां उछालता है, उनमें भी संतुलन और संभाव बनाएं। अपने दिल और दिमाग पर होने वाले आक्रमण से खुद को मुक्त करना, अपने आसपास होने वाली चीज़ों से विचलित ना होना, अपने अंदर दिव्य संभावना से परिपूर्ण होना, यही राम है। राम कई मायनों में दुनिया के भविष्य होने चाहिए। इस बात को केवल किसी की पूजा करने के संदर्भ में ना सोचा जाए। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उस संभावना का अनुकरण करना, उन मूल्यों का अनुकरण करना, मनुष्य के उस स्वभाव का अनुकरण करना जिसके अंदर जीवन की किसी भी परिस्थिति में अपना रास्ता चुनने की स्वतंत्रता हो। इससे पहले सदगुरु ने सोशल मीडिया पर अपनी यात्रा के बारे में बताते हुए कहा कि आज मैं अतीत के एक महान प्राणी का सम्मान और उन सभी लोगों का सम्मान करने के लिए अयोध्या जा रहा हूं जिन्होंने इस सभ्यता के इस महान व्यक्तित्व और उनसे मिलने वाली प्रेरणा को अभिव्यक्त करने के लिए अथक संघर्ष किया है। इससे पहले सदगुरु ने रविवार को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की। उनके नेतृत्व की सराहना करते हुए सदगुरु ने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर कहा कि योगी आदित्यनाथ जी की दूरदर्शिता और उनके नेतृत्व वाली उत्तर प्रदेश को विकास और संस्कृति का प्रतिमान बनाने की दिशा में आगे ले चल रहा है। लोगों की खुशहाली के प्रति उनका उत्साह और समर्पण सचमुच सराहनीय है।